वेल भागवत गीता एक हम लोग भागवत गीता को एक ग्रंथ समझते हैं मगर एक्चली वो ग्रंथ नहीं है कि जिनरली लोग ग्रंथों को एक कपड़ में बांग के मंदिर में रख देते मगर गीता ऐसी किताब नहीं है जिसने गीता पढ़ी है उसको बताए कि गीता एक बहुत साइंटिफिक भूग है साइंस ऑफ सेल्फ रिलाइज़िशन ऐसा बोला जाता है आत्म साक्षातकर का विज्ञान सो गीता में जैसे मैं कर बता रहता है गीता के अंदर laws of life दिये है जीवन कैसे जीन है मगर उससे भी जादा गीता में ये बताया है कि हम कौन है और भगवान कौन है और भगवान और हमारे बीच में संबंद क्या है सो भगवान खोद गीता में कह रहे है जन्मृत्यू जराव्यादी दुख्धा दोशानू दर्शनम प्रिश्ना कह रहे हैं गीता में कि एक wise, एक बुद्धीमान आदमी ये देख सकता है कि ये संसार में एक ordinary आदमी घर देखता है गाड़ी देखता है, सेल फोन, अपना शरीर, मैं ब्यूटिफुल हूँ या मैं हैंसम हूँ, whatever it is मगर एक बुद्धीमान व्यक्ती पश्चन्ति ज्यान अचक्शुशेक बुद्धीमान व्यक्ती इस सब के पीछे देखता है कि ये सब किसका है सब के पीछे कौन है और सब कांट्रोलर कौन है, वो बुद्धीमान व्यक्ती रहे, जैसे और अगर कोई देखे, अगर कोई गाड़ी चल रही है तो बच्चा पापा से कहाएंगा पापा गाड़ी चल रही है पापा कहेंगे बच्चे को कि इसके अंदर ड्राइवर बैठा इसने चलते हैं जैसे उधारन के लिए एक बहुत बड़ा मैथेमेटिशन दजीन हो तो उसने कहा कि अगर जैसे तीर तीर चलाते हैं तीर छोड़ देते हैं अगर आप तीर को हवा में जाते हुए देखोगे तो आपको लगेगा तीर अपने आप चल रहा है मगर एक बुद्धिवान विप्ति को पता किसी में छोड़ा है उसी प्रकार अगर इस ब्रह्मान्द को देखोगे आप इस संसार को कॉस्मॉलोजी एस्ट्रणॉमी तारे हैं सूरज है चंद्रमा है अपने शरीर को भी ऐसा लगते अपने आप चल रहा है मगार अगर हम ध्यानते सोचेंगे तो इसको शुरू करने वाला कोई है तो तीर को चलाने वाला कोई होता है वो कौन है हमारी हमारे बॉड़ी में हमारे शरीर में कृष्ण भग्मान गीता में ही कह रहे हैं भग्मान कह रहे है कि हिर्दय देश अर्जुना तिश्थती कृष्ण कह रहे हैं देखो कृष्ण गीता में बहुत अच्छे लॉजिक दे ले गीता में सिरफ और्डिनरी आदमी सोचता है गीता में सिरफ घंटी बजाना या एक हिंदू धर्म की बात है ऐसा कुछ नहीं ह भग्मान 15 चाप्टर में कह रहे हैं सर्वस्य चाम हिडि सन्निविष्टो मता स्मृतिर ज्यानम अपो हनम चव्ष्ण कह रहे हैं यूसी सिंपल लॉजिक है प्रिश्ण कह रहे हैं मैं हूँ अगर तुम अपना शरीर देखोगे तो शरीर में हमारा हिर्दे हाठ है नहीं आप सोजाते हो मगर आपका हिर्दे चलता रहता है कौन चला रहा है कि सब्सक्राइब कि ब्रेंब्रेंब्रें समझते हो अगर आप हार्ट को बाड़ी से बाहर नेकालो फिर भी चलता रहता है है मैंने तो हमने तो अपरेशन्स भी है तो अगर अब हार्ट को निकाल दो के बाड़ी से भार खिर भी चलता रहेगा क्यों कि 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 सी को नेइफ पता क्यों और रहा है सक किसी को भी नेफ़ता इसको गएँ हाड कांस्प्राट के निकाल के दूसरे में लगा देते है अग की होता है सूर का निकाल के भी लगा देते हैं आदमीं में ऐसा कोशिश कर रहे हैं वो लोग पता नहीं क्या वो सूर जैसा बन जाएगा होगा बाट बहुत बहुत भड़ी बात हो जाएगी उसके लिए बहुत एड़ांस साइंस रही है बट पॉइंट मेरा यह है कि हाट किसी भी काडियोल्जिस से पूछो क्यों चल रहा है कि ऐसे नोड और कुछ चीजें हैं बट किसी को पता नहीं कि हो रहा है जो हाट को एनरजी दे रहा है धक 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 होता है नहीं होता है प्रॉब्लम यह है कि आप सो जाते हो फिर भी चलता रहता इसका माला आपके चंट् जागेंगे तो अच्छल लो ऐसे नहीं होता वो चलता रहता है तो कोई पावर चला रही है कृष्णा करें मैं हो उसको बहुते है परमात्मा एक सुपर सोल अंदर है भगवान कृष्णा परमात्मा के रूप में सबके हिर्दे में बैठे है और स्मितिर ज्यानम अपो हनम कुछ बहगमान ही आपको चीजे याद दिलाते रहanti कुछ चीजे हम बूल राते वही पुला देते हैं reduce अधे काई बिमारिया होती है रहिक और स्तवित नयद बूलते पुलते हैं कापने चीजेव Bowl लाते हैं वहे होकत लोग क्यों भूल रहे हैं क्योंकि फ़र्मात्मा उसको भूला रहे हैं को चीज़े या दिला रहे हैं पिछले जनाम को सब कुछ भूल चुके हैं किसने भूला है फ़र्मात्मा पिछले साल का भी सब कुछ भूल चुके हैं पिछले महीने के सब कुछ भूल चुके हैं कोई पावर है जो क् writers नयों पधिश लागश सारे लोग जिन को पिछले जनम को यादब आते हैं बहुत सारे लोग्यार रही हैं सिरफ धार्मिक लोग नहीं नश्तिक लोग जो भगवानि को नहीं मांते थे अनको पिछले so that's the point point यह है कि भगवान है उसका लॉजिक उसका एविदेंस गीता में दिया है तो एक तो आपके अंदर ही है प्रिष्ण ने एक और चीज़ कह रहे हैं स्मृतिर ज्यानम अपोहनम चप प्रिष्ण कह रहे हैं कि सुलाने वाला भी मैं हूँ और जगाने वाला भी मैं हूँ तो लोग पूछने भगवान पाएं हमें दिखाओ वेल मूर्ख है होगा अच्छिली क्योंकि रोज भगवान चुछन है मैं हुम अगर हमें समझ हीं नहीं है कि थे कि पतने कौण स्छों आता है अपने ने फि değनह और अपको पता मैं है कब मीदन आगा है को और जगाता नहें नहीं सकते क्योंकि आप सो ही चुक्त हो इर सपनु दुनिया में हो या कोई सपने भी नहीं आ रहे देड हो फिर भी नींद अपने खुल लाती है सो आज तक साइंस को नींद के बारे में कुछ नहीं पता है में दो साल पहले एक देपार्टमेंट खुला था नींद के स्लीप तो मतलब मेरे फ्रेंड्स भी है मैं तो छोड़ यह कपकर तो मिझे बता रहे थे रिसर्च करने के लिए नींद गया है क्यों आती है क्यों जाग जाते है किसी को नहीं पता ब्रेंड में ऐसा क्या चल रहा है कुछ नहीं समझा रहा है कि पहल गीता में पता है कि भगवान कर रहे है परमात्मा हो तो कृष्णा भगवान है उसके लिए आपको दूर नहीं प्रता अपने अंदर ही आप सोचोगे घ्यान से गीता पढ़ोगे तो आपको समझ आएंगी चीज़े कृष्ण एक और बोल रहे हैं सेकेंड चैप्टर में एक और एविडेंस दे रहे हैं मैं तो हूं मगर यह भी बता रहे है कि तुम शरीर नहीं हो तुम आत्मा हो आप कहो किस ने देखा है आत्मा वात्मा कोई आत्मा नहीं कृष्ण लेरे सिंबल देये उन्यास में अथा देहे कौमारम यॉबनम जरा तता देहांतर प्राफ्टे दीर सत्रनमुयती आप सोच रहे हो कि आप फीमेल हो और यह सोच रहे हैं यह सब गलत है ना फीमेल ना मेल आप सोच रहे हो कि मैं फीमेल है कि आप फीमेल बाडी में बैठे हो स्त्री शरी में बैठे हो और यह लोग सोच रहे हैं यह लोग पूरुष्टरी में बैठे हैं मगर ऐसा नहीं है आप ना स्त्री हो ना पूरुष्ट है सब आत्मा है यह बहुत बड़ा कॉंसेप्ट है अब आप कोगे यह सब तो कुराणी बाते हैं बाधितों की बाते हैं लोजिकल बाते मैं मेरिका इनुवर्सटी के इनुवर्सटी है अब विज्ञानेग लोग भी समझ रहें कि हो सकता है कि हम शरीर कंड charter इसका एविडेंस क्या है प्रिष्णा ने गीता में सेकंड चैप्टर में इसका प्रमान दिया तो कहरें सिंपल है आप अपनी बच्पन की फोटो देखो अलग है आप अपनी खुदी बच्पन की फोटो नहीं पिचानपा होगे आगी मम्मी को बताना पड़ेगा यह तू है इसे पिर जवानी की फोटो अलग है सात साल बाद भी अलग हो जाएगी सो प्रिष्णा कहिए सिंपल है आपकी बाडी चेंज हो रही है मगर आफ़ नहीं बदल दये चाले साल पहले पर के आपको बाते मैं हूँ अभी पर मैं हूं और 80 साल वार्म पाते मैं मगर शरीर बाते हैं हर सात साल में आपका पूरा शरीम हर सेल बहर जाएगा- ब्लट लिवर उनके लाइफ होती है हर 120 दिन में आपका पूरा खून नया बन जाएगा और हर कुछ महीनों में आपका लिवर नया बन जाएगा किड्नी नहीं बन जाएगी चीज़े तूटती रहते हैं बनती रहती है हमारे अंदर नहीं में दूसरे सब को चला गया आपके रिanken में इससे पड़ा और चीजें एक भगवान भी आपने धाम में तुकि इस भ्रह्मांड को चला रहे हैं वो भी कृष्णा कह रहे हैं 10 चैप्टा एट वर्स में अहम सरवस्य प्रभवो बत्ता सर्वं प्रभवर्देदे क्रिश्णा कह रहे हैं सिंपल है आप देखो सारे प्लानेट्स सारे कारे कोई तो चला रहा होगा इसा नहीं होता करी तो अभी धमाके से कुछ बनता है तूपता ही है तो यह सब त्योरीज गलत हैं भगवान ने शुष्टी किया और भगवान चला रही है तो भगवान है अपने धाम में यहां से भगवान का धाम की डिस्टन्स के वह भी दिया हुआ है यहां से भगवान का धाम वेकुंट का डिस्टन्स भी शास्त्रों में दिया है मगर हमारे पास टेक्नलॉजी नहीं हम आ तक पहुचने भी अभी हमारे जो स्पेस्शिप्स हैं वह मार्स तक जा सकते मैक्सिवम मून तक जा सकते मैक्सिम्प इसके ब्यॉंड नी जा सकते बड़ चीजें हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि गीता बहुत साइंटिफिक है यह बहुत बता रहा है मैंने अभी तर्व आपसे कोई बात नहीं की कि बांके विहारी हैं लाला हैं ये हैं उनको प्यार करो ऐसा मैंने कुछ खाई हूँ क्योंकि ऐसा तो सभी कहते हैं बड़ प्रॉब्लम यह है कि हमें अपने अंदर विश्वास होना चाहिए कि भद्वान है अपने धाम में उनकी परचाई जो होती है वो हमारे हिर्दे में पढ़ती है उसको बोलते हैं परमात्मा उस अपके हिर्दे में जैसे सूरच की परचा परचाई एक कुड में भी पढ़ेगी फिर एक एक कुवा में भी पढ़ेगी अगर मान लीजे अगर आप आठ घड़े रगदो पानी के तो सूरच की परचाई हर आठो में पढ़ेगी है नि तो वही कृष्णा कहने गीता में कि मैं अपने धाम में हूँ और मेरी चल रहे हैं और एक समय के बाद मिर्ति वाएगी तो यह मशीन बंद हो जाएगी आप कुछ नहीं कर सकते हैं और परमात्मा आत्मा को लेकर दूसरे शरीर में चली जाएगी अब कौन से शरीर में जाएगी वह आप खुद ही डिसाइड करोगे जैसे आपकी क्रियाएं यम यम वहां पी इसमरन भावम तेजन तेंते कले वरम एट चाप्टर में कि जो आप नित्यू के समय सोचोगे वैसी शरीर मिल्दाएगी तो आप कहोंगे हम मरते समय भगवान के बारे में सोच लेगे ऐसा नहीं हो सकता अगर आप पूरे जीवन आपने भगती नहीं की त आप नहीं सोच सकते हैं कि यूँकि आपको वही विचार आएगा जिस जो आपने पूरे जीवन किया है इसलिए शास्त्रों में लिखा है कि जिसको अपना शरीर सजाने का बहुत सौच शॉक है सब अपना टाइम जिसको जो अपना टाइम अपने शरीर पर बेस्ट करता है एक डिसेंट ड्रेसफ होना चाहिए बट फैशन और यह सब करना तो ठीक है भगवान भी कहते हैं कि ठीक है तुम्हें शौक है अपना शरीर सजाने का और शरीर दिखाने का तो अगले जनम में तुम्हें पेड की पेडल की शरीर में डालतेंगे दिखाते है रहुपना शरीर अपन होती हर्माटल्थी जो बहुं जिसको बहुत शौक है रात को जागने का आज को सभी जागने का लेट सोते हैं तो तुम कुत्ते रात को जागने का बैटर है अगलियों में घुवा सो आप जिस तरह करोगे इस लाइफ में उसी प्रकार आपको अगले लाइफ शेरी मिल लाइगा और बहुत सीरेस बात है क्योंकि आप मजाख में ले सकते हो मगर जब समय आएगा तो फिर आप कुछ नहीं करता हूँ मैं तो मैंने तो होस्पिटल में काम किया है मेरे सामने तो करोड़ों मरते थे अमीर अमीर लोग भी जिनके पास करोड़ों रुपे हैं मगर हमारे सामने रोते हैं डॉक्टर साहब हमें बचा लो जब कि इतने पैसे हैं और हम कहते हैं हम नहीं कुछ नहीं कर सकते हैं जब तक आप स्वस्थ हो जब तक आगे पास भगवान की गृपा से पैसे हैं थोड़े बहुत खाना है तब तक आपको अपना जीवन इस्तमाल करना चाहिए गीता पड़ने के लिए और समझने के भूमना घामना पैसे की पीछे भागना उससे कुछ भी नहीं होगा है वो टाइम बेस्ट है आज कल तो चलो लोगों का इंटरनेट पर जाता है नि वाट्साइप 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 यूट्यूब इंस्टा बच्चे एंस्टा पे लगे होंगे सेल्फी कीच के सैल्फी मीन सेलफिशनेस है एक्शली बहुत गंदा कॉंसेप्ट है क्योंकि से अपनी फोटो कीचते रहते हैं बल्कि कृष्णा कह रहे है जो अपने बार हमें सोचता है वह असुर होता है कि 16 chapter 17 X cie Wow जो दूसरों के बारे में सोचता ह assumption नहीं हमारी संस्कृति में यह सिखाया गया है कि हमेशा ढूसरों के बारे में सोचो अपने मारे में होत uncool कि अब त्रेनिंग इन चीज़ों से बचें मैं बचेंगे तब जब हमारी अच्छी हैबिट्स होंगी ऐसे नहीं बच सकते क्यों कि गंदी हैबिट्स हमें लग चुकी है और मज़ा भी आता है इन चीजों में तो मज़ा कृष्म हमाने भी कह रहे हैं ठीक है अगर तुम्हें गलत चीज़ें छो कि अपने भट जाएगी क्योंकि यह चीज़ें आपका जीवन बरबात कर रही है कुछ सीखने को नहीं है इंसे और टाइम बेस्ट है ना चरित्र बनेगा ना आत्मा शुद्ध होगी और अब खराबी होते रहोगी और मन में क्रोथ दोएश सब यह पूछते हैं में बुस् बिचार आ रहे हैं शांत मन नहीं है क्योंकि गलत आदते हैं तब ही मैं कहारो अगर आप गीता पड़ोगे तो आपका मन संतुष्ट होगा एक अच्छे विचार आएंगे ओके गोडिया अजैकली भगवान कौन है हम कौन है करना क्या है जब मन संतुष्ट होता है तो उसम होती है और पिर प्रिष्चन बता ने मैंने बताया भगवान परमात्मा आत्मा शरीयर बता दिये हो क्रबार आप घर सजो करो और जो करोगर म Patrol जो लोग भार खाते मोमो छोमो धाते रहते हैं यह आप कैया भी बिलता रहते है गोल कप्पे खा लेंगे पापड़ी खा लेंगे खड़े ओके डेड़ी वालों के पास ओके आप कुछ भी कुछ भी खाने को तियार हो जिसमें सुआद है ठीक है सुवर बन जाओगे खाओ कुछ भी खाओ अब वह प्रकरति के निया में आप उसको नहीं बुदल पाओगे वह शास्त्रों में लिखा है मैं नहीं कह रहा गीता में लिखा है कि एक्जैक्ली यह करोगे तो यह बनाओगे इतनी डिटेल्स में नहीं है वह गरुड कुरान और भी किताबों में है बट ए दोशा होगा ना चुबली करने का तो काटे रहो तो यह चीजे है और हमारा कोई कंट्रोल नहीं है जब मृत्यों आएगी तो आपको इस शरील से निकलना पड़ेगा आप कुछ नहीं कर सकते और कब आजा आपको बता नहीं है और जब आएगी तो बिना बुलाए आएगी और ताइम आप आपके सारे प्लैंज वहीं रह जाएंगे मैं तो मैंने तो बहुत लोगों को देख लिया किसी से मिलके आया दो दिन अबता लगा टपक गया और मज़े की बाद है तीस-तीस साल के लड़के मर्वें चलते-चलते हो गया कॉलाप्स हो गया ब्रेन हमरे देख्चान अब लॉष्चान है सब एक्सपेरिमेंट मत करो यह बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट जो हम कर रहे हैं अपने लाइव के साथ एक्सपेरिमेंट करना अपने मन जीवन चलाना है बहुत खतरना सिचुएशन है और मैं आपको ऐसे बता सकता हूं क्योंकि जहां मैं बीटा एक jaham Lite Plus कि मैं नहीं था 있고 मैं धी काम कर रहा था उस्पिटल मैं भी निमान दा मगर जब अने कीता पड़ी तो मुझे होगत divak Hype Shihuna कि मैंने पहले नहीं पड़िए मुझे किसी ने बताया भी नहीं ह inappropriately अगर मैं भक्ति में नहीं पहले होता तो ऐसे प्रोग्राम में कभी नहीं आना था मुझे पॉसिबल ही नहीं है यह भक्ति बहुत अच्छी है बहुत आनन्द है बड़ तब है जब हम समझ के करें अधर्वाइस यह चीज भार बन जाती है और फिर मन नहीं लगता गीता हैं से शुरू होती है आत्मा पर्मात्मा भगवान अगला जनम मगर इससे भी परे जाती है कि भगवान कौन है अब यह बहुत बड़ा टॉपिक है क्योंकि भारत वर्ष में किसी को भी नहीं पता भगवान कौन है मौस्ली भारत में लोग कहते हैं भगवान पूछो बगवान कौन है आप भी भगवान मैं भी भगवान है यही है नो सभी बगवान है क्या कहते हैं हम सभी बगवान है वार्यू से बगवान है लोग तो कहते हैं आत्मा पर्मात्मा एक ही है सब एक है जी हम से कहते हैं रभ सब आपका ध्यान रखेगा ऐसी बाते हमामें बाते चलती है लोगों से आप और या आदमी किसे से पूछे हो घर में जाकर भगवान को ने कहते हैं हाँ भगवान है महान है सब एक है सब को वहीं जाना है अब हो हमारा ध्यान रिखेंगे उनकी कृपा से देखे मेरा घर बन क्रीपा से मैं कर जाता हूं दिली में घया हूं वह और नेंगा क्या देखाय से इतना घर बन गया फिर मैंने गा सुझे भाथ रूम मैंने चाट क purely क्याता है मैंने । मुझे मैं पचास लगए इस पर ए गडिली हो атास लाख टॉ extrater कि लिए कोई सेंस नहीं बनती आपसे बड़ा मूर्ख दुनिया में पैदा ही नहीं हो मैंने उसको बोल दिया हूं क्या कहते हैं देखो सच है बाकि जूट यह है कि तुम बहुत अच्छे हो मेरा अशिरवाद है मगर सच है कि तुम सबसे बड़े मूर्ख हो तुमने पचास लग बात अब एजन्ट और फूल भी हो सकते हो तो इस पैसे कमाली उसने और पैसे प्थ्रों पैसे हैं तो संसारे कल्यान में लगाओ उससे दो संतुष्टी तो मिलेगी प्थर पे लगाने से क्या होगा कुछ नहीं होगा है तो पैसे मिल गया उनको उनके पुन्ने के ऐसे मगर दो क्यूं कि आइसा कुंकि गीता नहीं पड़ी मैं ने इंसा पूछा कि हां आपको पता बहुत पुद्वान कौने कहते हैं सब एक है जिए हमारे मंदिर भी है मंदिर लेकि गए मैंने देगा हम मंदिर मंदिर में शॉपिंग मार्केट मधी मडी थी शॉपिंग मॉल सारे सब की फोटो लगी है मैंने कहने में से भगवान कौन है सभी भगवान है जी तो आर्थी कैसे करते हो पूरा एक ही घुमा देते हैं सबको अब मुझे बताओ कोई भी sensible आदमी माने गए भारती ज़रूर मान लेंगे क्योंकि क्रैक होते हैं सब अब क्या करें अब पहले तो नहीं थे हमारे भारत के संस्कृत में बड़े बड़े रिश्री मुनी आएं मगर अब हालत ही हो गये हमारे भारत की किसी को कुछ भी नहीं पता जीरो हो गये है जो गहते घुमा देते हैं तो मैंने कहे रहें आपना आइटी की है आप फिर मैंने उसे बोला मैं सच बोलो जूट बोलो इसको पता था मैं क्या बोल रहें आप प्रभुजी प्रभुजी क्या है तुम बेफूफ हो तो ऐसा क्यों हो है यह क्यों बोग कंफूजन में कि गीता नहीं पढ़ो गीता बहुत छोटी गिताब है आप एक बार पढ़ ल है कि गीता को नॉवल की तरह पढ़ता हूँ घरंद की तरह मत पढ़ना कुछ भी समन्न नहीं आएगा जब मैं अपने अपने मेडिकल में था साउट में तो मेरी तुम्हें ड्यूटी लगी हुई थी प्राइमियल सेंटर में जो गाओं में नहीं होते हैं क्लीनिक्स होते हैं है क्या है तो वहां पर उलब घाओं में तो फैसिलिटी होती नहीं वा हो पर दो फिर अपने डेलिवरी करना उनकी करना मदा घंदा बाड तो गंदा ही होता है एक सुनाता भी कि तो प्राइब रेसे एक हो तो फीमेल उसके बच्चा पढ़ी हुई है तीन दिन से तो भी सुन मैं पढ़ता हूं तो सुन गीता वह सुन भी फड़े पड़े सुने जा रहे हैं। मैं पॉइंट यह बता रहा हूं कि गीता पढ़ने के लिए कोई शुद्ध जगे नहीं चाहिए। सिरूरी नहीं है। डिलिवरे रूम से सबसे अशुद्ध जगे कोई होती नहीं समसार में। कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि गीता पढ़ने के लिए कोई नियम नहीं है। वेद पढ़ने के लिए है। सो आप गीता को एक नॉवल की तरह पढ़ो। नॉवल समझते हो नॉवल नॉवल कैसे उपनियास। टाहनी की तरह समझने की कोई जरूतनी है समझ आने लगेगा। बार-बार पढ़ोगे आज आएगा चंदन को बार-बार घिसोगे तो धीरे-धीरे खुश्बू आएगी। तो पढ़ते रघो अपने पासि अपने जैसे सेलफोन रख तो ऐसे अपने लिख लो आपने समाने मैं यह नहीं कहा रहा है कि कि बिनना पड़ते रहो नागे पड़ों तो अच्छा यह नीन में आईगी मगा नहा लोगे तो नहीं पड़ पाऊगे भर में नहाने के बाद खेल शुरू हो जाता है कि ताइम नहीं होता और फिर राम हूं कुकर की सीटी बच्चे पती बस यह है माताजीज का हस्मेंट का वो भाग रहे हैं भईया किसी से फोन कर रहे हैं ताइम नहीं है उदर भाग रहे हैं यह कहा है काड़ी कि यह वो का बस यह रिजब दो पढ़ो आफिस में रख लो ख़ रख लो चार-पांच गीता है रख लो अपने घर में एक ड्राइंड रूम में एक बैड रूम में एक किचन में तभी तो पड़ोगे जब सामने दिखाई देगी उठा के मैं भी ऐसी किया था मेरे भी पोष्कल में गीता थी एक अलग से गीता थी तो क्योंकि गीता के पूज़ा उसको समझने से होती है यह भगवान के रहे हैं गीता में अठार गया है जो मेरा संदेश समझेगा वही मेरी पूज़ा करता है गीता के पूजा उसको पंख्ञा करने से या कपड़ा में बानने से नहीं होती वह तो अनाधर सही है, बिना पढ़े यह सब करना अनाधर है, आप पढ़ भी रहे हो, पूजा भी कर रहे हो, तो बहुत अच्छा है, तब ठीक है, तब एक एडिशन है, एक मरे वे इस्त्री का आप फैशन मेक अप कर दो तो अच्छ है एक्स्त्री मर गए उसको फिर उसको मेक अप कर रहे हैं और भ्यानक लगने लगेगी वो तो और मोवी हो जाएगी नहीं उसी प्रकार गीता की पूजा करना बिना पड़े यूजलेस है एक्चली अनाधर ही है और गीता में लिखता है भगवान कौन है प्रिष्णा बाकी सारे देवी देखता है दुर्गा जी है गनेज जी है शिप जी है महान लोग हैं बड़ प्रिष्णा कह रहे है भुक्ता रामे के तब साम सर्वलो का महेश्वरम मैं भगवान बाकी सबको शक्ति मैं देता हूं मेरे अग्डर रासर क्या भगवान तो एक ही है था क्या है क्रिश्टन कंऽरडन बहुत हुरी है पत है अब को अब बज्ण में भी और पत्य क्या बोलते हो खिरिश्टन कंऽरच करने के लिए तुम्हें तो उ sales वह वह बदल लाते हैं लोग हमारे वेदों में एक ही भगवान दीए हैं बाकी सारे देवी देखते हैं बाकी सारे ग्रेट डेमिगोड्स हैं भगवान के सर्वेंट्स हैं और इस कॉस्मॉस को मैनेज करते हैं नगतर हैं सो वह कॉए कृष्छञ आइसलिए हम कृष्ण अगर्चा करते हैं उनसे भावान से प्रेम करना चाहिए उनसे संबंद बनाना चाहिए वह कैसे बनाए वह भक्ति से होगा भक्ति क्या है यह बहुत बड़ा विशे है उसके लिए थोड़ी ट्रेनिंग चाहिए होती है जैसे आप भक्ति में आर्थी करना है मगर आपको पता होना चाहिए आर्थी कैसे करना है कितनी अगर्वत्ति से करना है अगर आप एक अगर्वत्ति से करोगे तो वह अपराद है हैं आप नहीं कर सकते हैं आपने इडो कर लिया तो हरी अब राज़ को मैम्म्न spray होनी चाहिए एक भी हो सकते हैं अब मैम्मब की भात कँछ aga आपको पता होना चाहिए उनकी पसंद है भगवान ने देखती है हमारी तरह नहीं है बड़ उनके वह सोचते हैं भगवान भी तो उनको कुछ फूल आप अरपन नहीं कर सकते कुछ कर सकते हो जो अप ऐसी कुछ भी नहीं जला सकते थोड़ी सी ट्रेडिंग चाहिए वह सब क्रिष्णा भगवान है और हमें उनकी भक्ति करके उनसे प्रेम करके इस संसार से छोड़के भगवान के पास चले जाना है यह भगवान की आशाय है हमसे यह हमारा मिशन है human life का कि हमें इस जन्वृत्य के चक्र से निकलें जब हम मरेंगे इस शरीर खतम हो जाएगा अगर अगर भक्ति कियोगी तो परमात्मा आत्मा को लेके भगवान के पास चले जाएगे अगर भक्ति नहीं कियोगी तो फिर हमें अगला शरीर लेना पड़एगा प्लिक्ति करने से भख्वान से प्रेम हो जाता है संसार से सारा प्रेम खतम हो जाता है family आपकी रहेगी मगर आ अगर आपने यह नहीं किया तो वेस्ट है आप कुछ भी करते हैं आपकर नाम होता हो सकता है लोगों के बीच में यह महान है आप खुश होते रहो बड़ भगवान के नजरों में जीडो है अपने पैसे जरूर ही नहीं है आपके पैसे आपको बचानी करेंगे जब देख लेगा और यह सिंपल चीज़ें गीता पढ़ेंगे तो याद रहेगा बार बार सो मेरी रिक्वेस्ट आप लीज एक बार गीता पढ़ लीजिए हमारे स्कॉन की गीता जो है उसमें संस्कृत श्लोक है और उसका मतलब भी दिया है और एक्स्प्लेनेशन है जैसे मैंने एक्स्प्लेन किया बिना एक्स्प्लेनेशन के आप पढ़ोगे न गीता प्रेस की लेके चोटी तो कुछ समझ नहीं आएगा पर आपके कैसी है समझ नहीं रहा रग रदोगे वो ठीक है आपकी एक श्लोक पढ़ो संस्कृत श्लोक का हिंदी में मतलब है वो पढ़ो श्लोक नहीं पढ़ सकते कोई प्रॉल्लम नहीं है और उसके पाद उसकी व्याख्या है एक्स्प्लेनेशन है कि भगवान क्या थे ना साथ है वो पढ़ने बस आपको दस निट लगेंगे रोज इसको जब करने में कोई नाम नहीं लेना कोई दीक्षा नहीं है शुर्वात कर सकते हो अधिश्य विक्षाबात की बाते हैं मैं ऐसा निये कि कोई गुप्त मंत रहे ऐसा कुछ नहीं है नाम है भगवान का पहले सब राम राम ही करते थे और कौन करता था कोई ऐसे तो कुछ था नहीं तो आप बॉक करने जाओ नहाओ तो बहुत करो क्लीनिंग करो कुकिंग करो मस नाम बोलते रो गांवान को दाते रो तो यह नहीं तो भगवान का याद याद भी रहेगी फाल्टू के विचार नहीं आएगे टेंशन नहीं होगी सोट साच के आगे क्या क्या होगा अपके अगए क्या होगा बस चीज दरें गीता परने अनाम ले मैं और पुछ नहीं परेज़ें गूंधे तो अपने चीजे शुरू होजएंगे तक प्लीज आप लोग कर लीजे मेरी रिक्वेस्ट है को रोणा में बहुत लोग टपक है। कि इतने सारे लोग जिनकों, आशा भी नहीं थे इसा हो जाएगा, अब आगे आगे भूत कुछ ऐसा होगा जो आपने सोचा भी नहीं है गाए बहुत भविश्य वानी, खराव है संसार के, अश्रो लोजर से अब बाद के, भर बहुत बहुत खराव है, संसार के कुनली ही असर के हमारे कुछ भी कभी भी हो सकता है दोहजार पच्चिस तक बहुत विहानक समय और दुनिया बदलेगी और भविश्य पुरान में लिखा है दोहजार तीस तक बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी संसार में फूट क्राइस होगी शुरू हो गई एक खाना महंगा हो गया है इग्रेन रशे के ऐसे बिमारियां आएंगी मगर भवेश्य पुरान में लिखा है जो भगवान का नाम ले रहा है जो गीता सब्सक्राइब पढ़ रहा है उसके सामने लोग मरेंगे उसके पीछे मरेंगे उसके यहां मरेंगे उसके यहां मरेंगे उसको कुछ भी है मगषान तश मखवान को समझने ती I brush關係 जो भगवान को समझे का उंकी बीता पड़ेगा उनका नाम लेगा वर्णाम बहुत रिस्क में हमारे साथ भगवान नहीं है अप्चुली अभी मैं इसे तुमारी मदत कर दूंगा तुमारा हिटदे भी मैं चला रहा हूं सूरच चंडर मा सब दे कर दो ठीक है वहां वहां स्पेशल अटेंशन थे जो मुझे श्था इसे आपका मेरा मिलना होगा नहीं होगा पता नहीं होगा एसे ही होगा क्यूंकि जीवन का भरोसा नहीं है बट पता नहीं क्या होगा इसलिए अब आपको सादू संग मिल गया आज आपको मैंने एक सार बता दिया है गीता यह भी बता दिया गीता में बहुत अदर नॉलिज है और असान है कोई भी समझ सकता है बहुत असान है आपको बार बार पढ़ना है रस तो आप आज से बार चाहिए इसकी वह अपको कामने आएगी इसलिए इसलिए विकार नहीं होती और explanation होती भी है तो पुराने स्टाइल में होती है एक कलिस्थ हिंदी में पता नहीं क्या लिखा होता है निर्वान वह पते निक्ता लोगों को क्या चल रहा है तो हमारी स्कॉन की घीता में बहुत एक modern language में लिखा है जिसने आप समझते हैं न हम लोग जैसे मैं बोल रहा है इसे लिखा हुआ है तो आपको समझ आ जाएंगी चीज़े समझना ही मेन है फिर आप दूसरों को समझा भी सकते हैं अपने बच्चे को समझ आपके में हैं रहा कुक observately अधने से लिखिये प्रशे लिख दूसरों को जाएं है aya तो हम जो चाहेंगे परमात्मा वैसे हमें प्रेड़ना की बात है अगर इच्छा है तो भगवान उठा देने जैसे मैं बजाता हूं जैसे लोगों का फ्लाइट नहीं होती दो दो बजे तिन तिन मजे नहीं होती फ्लाइट तो नीद खुल लाती है एक बजे क्योंकि प्लेश करना है एअरबट वट पे घंठे कॉशना भी है तो कैसे खुल लाती सोच के सवया में फ्लाइट में सूजाएगी उठना है यह ट्रेन में मारे माइंड में है कि मुझे उठना है भगवान के आर्थी करनी है जल्दी उठना है तो अपने आप परमात्मा नीद खोलना है तो डिपेंड करता है हम कितना सोच के सोए है कितना मारे माइंड में है कितनी इंपोर्टन्स है भगवान के आर्थी की मौर में है इंपोर्टन्ट यह तो नीद में खुले इंपोर्टन्स की बात है और कुछ नहीं है जिसने साधु संग नहीं लिया था वह पर नहीं कर पाएगा क्योंकि उसने सुना ही नहीं सुभे उठ तो हमारा मन करते हैं उठने कहा हम उठते हैं जिसको नहीं पता फिर वोस होता नहीं कि किस्की कि किस्की कि मेरे तो में मेरी सुड़न आई जो बीटू अपामी से विलॉग करती लिए कि क्रिश्टन में उसे कंवार के लिए उसे जैनले कुछा और वर्ड के होगे तो रीजन शी दी कि ना वहां पे ला इकोल्स होता हैं और यहीं जो परीट निश चैनले कि जो अपते सब्लिक थी जो प्रक्षिय से वहां पेस्टिशन मिला और बीगी तो बीटीपामी कुझे वहां पेस्की कि वहां बीगार तो अट इसको बोलना था कि शरीर ठीक हो गया मगर आत्मा ठीक नहीं हुए शरीर तो पीर वाले भी कर देते हैं नहीं वह कुछ कर रहे हैं उससे हो गया शरीर ठीक है ठीक हो कि अगल दोबारा भुमार हो जाएगा कुछ भरुसा नहीं है लगार आत्मा ठीक नहीं हुए क्योंकि वह अभवा पे किνंग जारी है क्योंकि उसको काम हो जारी है कि ऊभवरु वहला है उसका उनिफिया साथ हो तों यही। उतंसर यह देश its वहन करते हुऊं किअले वह भी वह वह ब्रेंज थो सकता हैइब धगवान की दिस्ञप मैं हमारे लिए अच्छी जो अग्वान सोच रहे हैं इसको मैं सही करतूंगा फिर यह खराब रास्ते पर चला जाएगा तो पता है न भविश्य और फिर अपना कूड़ा कर लेगा इसलिए थोड़ा तो विमार रखो एटलीस खरार रास्ते पर नहीं जाएगा तो भग्वान तो भग्वान हमारे लिए और हम फिर ऊपने को सहीवाई कर के और फिर उसके बाद अपना खराब करने के चीज़ेवान भवान पर चुछ कोड़ें पल्ला इसलिए और समझते हो जारो इसलोगर डिया करके और फिर उसके बाद प्रोद पर इसदो आज को पर अजब आए अधा तो फिर इसक अड़र हरे तसना सिना वार तसना